आप सबका स्वागेता है मेरे चैनल दिकास नमानविक्की आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूं यह महांचप देश में कांगडा जिले में नोल लंबा गाउं में यह काफी पुराना महल है और कहा जाता है इसको सर्द खाना नाम से भी जाना जाता है तो आएए मेरे साथ में आज आपको दिखाते हैं महल के दर्सन आपको दरा देखें आज को आप देख रहे हम आगे है महल के अंदर यह अंदर का सीन है अंदर जब जाएंगे तो आपको दिखाते हैं यह रहा है महल सामने और यह साथ में यह मैरीज पले इस है काफी साथी बगारा रहती हैं लोगडाम के करण थोड़ा मंदा चल रहा है तो यह रूम्स है यहां पर महरीज के रात का दृश्य और भी देखने का है मैं आपको फोटो लगा देता हूँ आप देख लिए रात को और भी चार चाम लग जाते हैं इसको इसारा साथी के लि कुछी तो ऐसे लगता की राज घरानों में साधी हो रही है यह रूम जो है वो मैरिज पैलेश के साथ में है जब भी आप साधी के लिए मैरिज पैलेश बुक करेंगे तो साथ में यह रूम भी आप बुक कर सकते हैं तो यह dining table पगारा यहां पे लगा हुआ है मैंने अगर यह booking करना है तो मैंने contact number आपने description पे दिये हुए है तो आप booking भी कर सकते हैं पेंटिंग आप देख सकते हैं यहां पे बाकी साथ में और भी रूम जुड़े हुए हैं तो इसमें जो चीजें लगाए गई हैं वह भी काफी दिल्चस्प लगाए गई हैं महल के हिसाब से लगाए गई है और यह पेंटिंग देखिया आप कांगरा की है काफी पुर्वानी पेंटिंग है यह है सेजानपूरूफ फोर्ड इस महल का इतियास काफी बुराना है इसका इतियास महाराजा जेचंदर और महाराजा दूप देवचंदर जी के समेका है सेजानपू तीरा का फोर्ड और कांगरा फोर्ड भी इसे समंधित है अब ही राजा शिरी अधित्य देवचंद कटोच और रानी सिरीमती चंद्रेश्क मारी वो उनका बेटा सिरी ऐश्वर्य देव चंदर कटोजी देख रेक कर रहे हैं सिरी ऐश्वर्य देव चंदर कटोजी स्थानी राज्य के राजनीजती में भी सामिल हैं उन्होंने कांगडा के उत्थान के लिए शक्री रूप से काम किया है वह काफी ट्रस्ट के संसाफ़क भी है उन्होंने काफी NGO भी चलाए हुए है तो अभी आप देख रहे हैं यहां पे सब के फोटोज फ्रेम किये हुए हैं और काफी अच्छी अच्छी कला करीतिया है जो इस महल के अंदर है आप देख सकते हैं दिवारों पे पेंटिंग जो है अप्रण जो है जो है अपरोंऑन कफां अखरों सब्सक्राइब गास प्रिकम अच्छी ःट्क सब्सक्राइब इँ झाल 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 झाल